वो कहते हैं बिना कुछ किये तीसरे पहुंच जाएंगे और कॉंग्रेस की माने अगर सब कुछ औभी अपने आप ही हो जाने वाला है इसका मतलब है कॉंग्रेस के पास न नीती है न नियत है न वीजन है न वैश्विक अर्थववस्ता की समझ है और नहीं भारत के अर्थ जगत के ताकत का पता है और इसलिए सोये सोये जब हो जाएगा यही एक आदिन एक जिग जी यह वज़े है कि कॉंग्रेस के शांसन में भारत गरीबी और गरीबी को बढ़ाता गया 1991 में देश कंगाल होने की स्थिति में था कॉंग्रेस के सांसन कार में आर्थ ववस्ता दुनिया के क्रम में दस, ग्यारा, बारा इसके बीच में जोले खाती थी जुलती रही थी लेकिन 2014 के बाद भारत ने टॉप पांच में अपनी जगह बना ली कॉंग्रेस के लोगों को लगता होगा कि इसको जादू से लकड़ी से हुआ है लेकिन मैं आज सदर को बताना चाहता हूं मानिय देक्षिव रिफॉर्म पर्फॉर्म एंड ट्रांस्फॉर्म एक निश्चित आयोजन प्लानिंग और कठोर परिश्रम परिश्रम की पराकाष्ठा और इसी की वज़े से आज देश इस मुकाम पर पहुँचा है और ये प्लानिंग और परिश्रम की निरंतर रजाब बनी रहेगी आवशक्ते आनुसार उसमें नए रिफॉर्म होंगे और पर्फॉर्मन्स के लिए पूरी तरह ताकत को लगाया जाएगा और परणाम ये होगी कि हम तीसरे नंबर पर पहुँचके रहेंगे आजनिय अद्रग जी देश का विश्वास मैं शब्दों में भी प्रगड करना चाहतूँ और देश का विश्वास है कि दोहजार अठाइस में दोहजार अठाइस में आप जब अविश्वास प्रस्ताव लेके आएंगे तब ये देश पहले तीन में होगा ये देश का विश्वास है आधनिया देख जी हमारे विपश्व के मित्रों के फित्रत में ही अविश्वास भरा पड़ा है हमने लाल के लिए से स्वच्छ भारत अभियान किया आवान किया लेकिन उन्होंने हमेशा अविश्वास जिताया कैसे हो सकता है तो गांदी जी भी आके गए करके कहके गए क्या हुआ अविश्वास से भरही हूँ इनकी सोच है हमने मा बेटी को खुले में सोच से मुक्ता करने के लिए उस मजबूरी से मुक्ता होने के लिए सोचाले जैसी जरुत पर जोड़ दिया और तब यह कहने है क्या लाल के लिए से ऐसे भी शे बोले जाते है क्या ये देश की प्रात्मिक्ता होती है क्या हमने जब जंदन खाते खोलने की बात की तब भी यही बात निराशा की क्या होता है जंदन खाता उनके हाथ में पैसे कहा है उनका जेब में क्या पढ़ा है क्या लेके आएंगे क्या करेंगे हमने योग की बात की हमने आयुरुवेद की बात की हमने उसको बढ़ावा देनी की बात की तो उसका भी मखोल उड़ाया गया हमने स्टार्ट अप इंडिया की चर्चा की तो उन्हों ने उसके लिए भी नराशा फैलाई स्टार्ट अप तो कुछ हो ही नहीं सकता है हमने डिजेटल इंडिया की बात कई तो बड़े-बड़े विद्वान लोगों ने क्या है हमने मेकिन इंडिया की बात कही जहां गया वहां मेकिन इंडिया का मजाग उड़ाया जहां गये वहां मेकिन इंडिया का मजाग उड़ाया अधानिय अध्यक जी कॉंग्रेस पार्टी और उनके दोस्तों का इत्यास रहा है कि उन्हें भारत पर भारत के सामर्थ पर कभी भी भरोसा नहीं रहा है और ये विश्वास किस पर करते थे मैं जरा आज सदन को याद दिलाना चाहता हूँ पाकिस्तान सीमा पर हमले करता था हमारे यहां आए दिल आतंकवादी भेचा जाता था और उसके बाद पाकिस्तान हाथ उपर करके मुकर जाता था भाग जाता था बोले हमारी तो कोई जिम्मेवारी नहीं है कोई जिम्मा लेने को तयार नहीं होता था और इनका पाकिस्तान से ऐसा प्रेम था वो तुरंट पाकिस्तान की बातों पर विश्वास कर लेते थे पाकिस्तान कहता था कि आगतों की हमले होते रहेंगे और बातचीज भी होती रहेंगे इने यहां तक कहते बें पाकिस्तान कह रहा है तो सही कहता होगा यह इनकी सोच रही है कश्मीर आतंगवाद की आग में दिन रात सुलग रहा था जलता था लेकिन कॉंगरेस सरकार का खाम कश्मीर के आम नागरी को पर विस्वास नहीं था बेविश्वास करते थे हुरियत पर बेविश्वास करते थे अलगवादियों के पर बेविश्वास उन लोगों पर करते थे जो पाकिस्तान का जंडा ले करके चलते थे भारत ने भारत ने आतंगबाद पर सर्जिकल स्ट्राइक किया भारत ने एर्स्ट्राइक किया इनको भारत की सेना पर भरोसा नहीं था उनको दुश्मन के दावों पर भरोसा था इनकी प्रहुत्री जी अध्यक्स महुद है आज दुनिया में कोई भी भारत के लिए अब सब्द बोलता है तो इने उस पर तुरंत विश्वास हो जाता है तुरंत उसको कैच कर लेते हैं ऐसा मेगनेटिक पावर है कि भारत खिदाब हर चीजे तुरंत पकड़ लेते हैं जैसे कोई विजेसी एजनसी कहती है कि बुखमरी का सामना कर रहा कोई कई देश भारत से बैतर है ऐसा जूठी बात आएगी तो भी पकड़ लेते और हिंद आज को बदनाम करने में क्या मजा आता है दुनिया में कोई भी ऐसी बेतू की बातों को मिट्टी के ढेले जिसी जी मतना हो आईसी बातों को तवज्जु देरा कि कॉंग्रेस की फित्रत रही है और तुरंत उसका भारत में एम्प्लिफाय करना प्रतार करना पुरी देम लग दापी